नमस्कार हम हमेशा से ऐसी प्रतिभाओं को सम्मानित करते आ रहे हैं जिन्होंने देश और समाज में अपनी विशेष भूमी का निभाते हैं ये एक ऐसे ही महान व्यक्ति की कहानी है जिसने भारत और असाम को एक नए रूप में सजाने का काम किया है उस जाने माने व्यक्ति का नाम है रूप कोवर जोती प्रसाद अगरवाल सबसे पहले तो हम इस महान व्यक्ति को नमन करते हैं अठारिवी शताबदी में राजस्थान के जैपूर रियासत में केड़ नामक छोटा सा गाउं था जहां से जोती प्रसाद अगरवाल के पूरवच व्यपार करने के लिए निकले और अठारासो सत्ताईस अठाईस के बीच ये कलकत्ता मुर्शिताबाद बंगाल होते हुए असाम में विश्वनात चारियाली नामक स्थान पर पहुँचे और फिर बाद में वहीं बस गए यहीं से ही आरंब होती है इस असमिया सहित्तकार रूपकोंवर जोती प्रसाद अगरवाल की कहानी सन 1903 में असाम के डिबरुगर जिले में स्थित तामूल बारी नमक चाई के बगान में जोती प्रसाद जी का जन्म हुआ था जोती प्रसाद जी अपने भाई बेहनों में सबसे बड़े होने की कारण बच्पन से ही परिवार में सबसे प्रिय थे उनके दादा हरी विलास अगरवाल नहीं उनका नाम जोती प्रसाद रखा था हरी विलास जी धर्म परायन वैसनब थे क्यूंकि उनके पिता नवरग ग्राम असाम के वैसनब भक्ति संथ शंकरदेव के नाम धर्म में दिख्षित होने वाले मारवारी थे इसलिए हरी विलास ने संकरदेव और माधदेव की साहितिक किर्थियों को प्रकाशित करके साहित और कला के प्रती परिवार के लगाव को आगे बढ़ाया जोती प्रसाद की माता किरनमोई अगरवाल असाम के प्रतिष्ठित परिवार काकती बंश की बेटी थी वो खुद अपने समय की एक जानिमानी गाई का थी और उनके पिता संगस्कृती प्रेमी परिमानंद अगरवाल प्रसिद्ध बहलाव वादक थें जिन्होंने अपने पुत्र को संगस्कृतिवान होने की शिक्षा बच्पन से ही दी शायद इसके कारण ही जोती प्रसाद जी ने बच्पन से ही अपने परिवार का मान बढ़ाया मात्रा चौदह वर्ष की उम्र में ही शोनीत कौरी नाटक की रचना कर उन्होंने अपने माता पिता के सम्मान के साथ साथ असमिया साहित्ध को भी संब्रद्ध किया डिबरुगर में प्राथमिक शिक्षा प्राथ करने के बाद उन्होंने तेजपुर गवर्णमेंट स्कूल में दाखिला लिया जहां उन्होंने दसवी तक पढ़ाई की कुछ साल बाद जोति प्रसाथ जी ने माता किरनमोई अगरवाल और पिता परमानन्द अगरवाल से आशिरवाद लेकर उठ्ष शिक्षा के लिए परिवार से दूर चले गए जोति प्रसाथ जी ने बर्ष 1921 में कलकत्ता से मेट्रिक की परिशा उत्तिरन की उसी दोरान भारत में असहयोग अंदोलन प्रारम हो चुका था वो बीज में ही पढ़ाई छोड़कर अंदोलन में शामिल हो गए लेकिन अंदोलन रुख जाने पर कुलकत्ता के नाशनल कॉलेज में प्रवेश लिया इसके बाद वे 1926 में एकनॉमिक्स के अध्यान के लिए एडिनबार्ग चले गए एडिनबार्ग में शिक्षा पूरी करने के बाद जोती प्रसाद अगरवाल कुछ समय के लिए जर्मनी चले गए जहां उनका संपर्क हिमांशू राई से हुआ राई से ही उन्हें चल्चित्र निर्मान की कला सीखने का अवसर मिला फिर वहां से अपने शिक्षा पूरी कर वो 1930 में सोदेश लोट आए 1930 में भारत आते ही जोती प्रसाद फिर असहयोग अंदौलन में शामिल हो गया साल 1931 में जिस समय असमिया विरांगना कनकलता केवल साथ वर्ष की थी उसी समय असम के तीजपूर जिले के गमेरी गाउं में एक सभा का आयोजन किया गया था उस सभा के अध़क्ष प्रसिद्धनेता जोती प्रसाद अगरवाल थी ये असम के प्रसिद्ध स्वतंतरता सेनानियों में से एक है जिन्होंने आंदौलन में भाग लेने के साथ साथ जनता के मन में देश प्रेम जगाने के लिए साहित्तर रचना भी की कनकलता को इनी के साहित्त और व्यक्तित्व ने काफी प्रभावित किया था क्योंकि एक मात्र जोती प्रशाद के गितों से ही प्रभावित होकर मात्र साथ वर्ष की उम्र में ही उन्होंने अंदोलन में भाग लिया था दुख की बात ये है कि अंदोलन के कारण ही जोती प्रशाद अगरवाल को 15 महिने की खैद की सजा मिली थी सन 1932 में जेल में रहने के दोरान उन्होंने पहली असमिया फिल्म सती जैमती की पढ़कता लिखी ये पढ़कता असमिया साहित के मशूर नाटक कार लकमिनाथ बेचबरुआ के एक नाटक पर अधारित थी सजा के बाद सहीयोग्यों के साथ मिलकर जर्मनी में सिखी फिल्म निर्मान कला का उप्योग करके जोती प्रशाद अगरवाल ने वर्ष 1935 में असमिया साहित कार लकमिनाथ बेचबरुआ के एतिहासिक नाटक जोयमोती कुवरी को आधार मान कर प्रथम असमिया फिल्म बनाई इस फिल्म के निर्माता, निर्देशक, पठकताकार, सेट डिजाइनर, संगीत तथा निर्त निर्देशक सभी कुछ वहीं थे ये असमिया जाती एतिहास का स्वर्ण यूग था उसके बाद प्रसाज जी ने सन 1949 में दूसरी फिल्म इंद्रमालती बनाई सन 1936 में जोती प्रसाज जी देवजानी भुयां के साथ विवाह बंधन में बंद गए देश प्रेम समाज की समझाए आदिव विशय को लेकर उन्होंने साहित रचना की थी अच्छी बात ये है कि जोती प्रसाज अगरवाल की संपूर्ण रचनाए असम की सरकारी प्रकाशन संस्था ने चार खंडों में प्रकाशित की थी उनमें दस नाटक और लगभग उतनी ही कहानिया एक उपिन्यास 20 से उपर निबंध तथा 369 गीतों का संकलन है जो प्राया सभी असमिया भाशा में लिखे गए हैं उनके तीन चार गित हिंदी में भी हैं इसके साथ ही उन्होंने कुछ अंग्रेजी नाटक भी लिखे हैं प्रसाद जी के हर सुखदुख और सफलता में माता पिता की तरह ही उनकी पतनी ने भी पूरा साथ दिया था शिक्षित दो पुत्रों और पांच कन्याओं के साथ संस्कृतिवान सुन्दर परिवार सजाकर उन्नी सो उनन्चास में देवजानी भूया का देहान्थ हो गया था पतनी के मृत्तु के दर्ध और उन्नी सो चैलिस से करकरोग से पेडित होकर भी उन्होंने साहित रचना की और जीवन के अंतिम दिनों तक की उनके कनकलता आदी नाम से लिखे गए अधूरे नाटक से ही यही प्रमानित होता है जोति प्रसाद जी नाटक, गीत, कविता, जीवनी, बाल कविता, चित्रनाइट, कहानी, उपनास, निबंध, आदी के मैध्धम से असमिया भाषा सहित और संगस्कृती में अत्तुलनिय योगदान देकर अमर हो गए साथ ही असमिया समाज को भी अमर कर गए और असमिया सहित में एक यूग का सुत्रपात किया धन्यवाद गोसे गोसे पाती दिले फूल और अराई रामोना फूल और अराई फूल और अराई फूल और अराई गौसे गौसे पाती नीले खूलरे होराई रामो राम खूलरे होराई खूलरे होराई खूलरे होराई कोलिया खूमुराई गुंजरी आहे कोलिया खूमुराई गुंजरी आहे गुंधो के दियाई रामो राम गुंधो के दियाई गुंधो के दियाई